नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल इंडियन मुर्गी पालन और इंडियन किसान के नए कोलैबोरेशन के वीडियो में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल भी पढ़ा दोस्तों आपने। सर्दियों के पहले जो हमारी सबसे इम्पोर्टेंट सीरीज शुरू है कि जिसके तहत हम देख रहे हैं दोस्तों हर रोज कि दुनिया का सबसे फायदेमंद व्यवसाय कौन सा, कि जिसमें हम बात कर रहे हैं भैंस पालन, गाय पालन, बकरी पालन और दोस्तों साथ ही में मुर्गी पालन, इन चारों व्यवसायों की। इसके तहत दोस्तों आज के इस पार्ट थ्री में हम देखने वाले हैं दोस्तों की जगह का विचार करें तो दोस्तों कम से कम जगह में कौन सा व्यवसाय सबसे ज़्यादा सफल हो सकता है। हम व्यवसाय की शुरुआत गांव देहात में या सिटी में करने वाले हैं तो उसके लिए कौन सा व्यवसाय सूटेबल हो सकता है। कम से कम जगह में सबसे ज़्यादा मुनाफा कमा कर देने वाला कौन सा व्यवसाय हो सकता है, आपके लिए दोस्तों प्रस्तुत करने जा रहा हूं अध्ययन के सिद्धांत पर यहाँ पर जुड़ी जाने वाली हर जानकारी का एक विस्तारित विश्लेषण, जिसके माध्यम से यह वीडियो देखने के बाद आसानी से आप सिटी में या गांव देहात में कोई व्यवसाय शुरू करने की चाहत रखते हो तो उससे पहले आपके सामने यह राहत आ रही है कि जिसके दौरान आप भैंस पालन, गाय पालन और उसके साथ ही बकरी पालन और मुर्गी पालन में कितनी जगह लग सकती है यह देख सकते हैं। जो दिखता है वैसा नहीं होता है दोस्तों, इसीलिए आपको सिर्फ भैंस के भैंस को संभालने के लिए लगने वाली जगह के साथ साथ उसको जो गीला चारा हम देते हैं दोस्तों, वह हरा चारा जो होता है उसके लिए भी कितनी ज़मीन का आवंटन करना पड़ता है यह भी देख लीजिए। इसलिए इतना ही कह सकता हूं कि वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है। किसान भाई हो, मुर्गी पालक भाई हो या बेरोजगार युवा हो, व्यवसाय शुरू करने से पहले व्यवसाय के सामने आने वाली समस्याओं का अगर आपको पता चल गया तो आप 100% उन सभी का सॉल्यूशन निकाल सकते हो। इसलिए वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए, पसंद तो आ ही जाएगा, इसलिए फटाफट से एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास यह वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। उसके लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को भी शेयर कर सकते हो। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाइयों से और बेरोजगार मेरे युवा और युवतियों से हाथ जोड़कर इतनी ही विनती है कि दोस्तों मैं आपको अपना मान चुका हूं, अगर आप भी मुझे अपना मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो समय समय पर मिलता रहे।
तो देखिए दोस्तों, करते हैं प्रस्तुत वीडियो की शुरुआत और जिसके माध्यम से देख लेते हैं कि आप गांव देहात, पहाड़ी एरिया में, मैदानी एरिया में या दिल्ली जैसे सिटी में रहते हो तो आपके लिए फिर भैंस पालन, गाय पालन, बकरी पालन और मुर्गी पालन की कितनी जगह का आवंटन होना ठीक रहेगा, जिसके माध्यम से दोस्तों व्यवसाय शुरू करने से पहले एक ज़मीन की ज़रूरत आपके नज़र में, ख्याल में आ जाएगी। पहले बात करते हैं दोस्तों भैंस पालन की। दोस्तों दुग्ध उत्पादन पिछले सालों में बहुत बढ़ चुका है। दोस्तों इसका यहाँ पर जिक्र करें तो दोस्तों भैंस पालन की बात करें तो दोस्तों भैंस का दूध जो होता है बहुत आसानी से बेचा जा रहा है। दोस्तों कितने हमारे दुग्ध पालक जहाँ वहाँ पर भाई है दोस्तों आसानी से इस व्यवसाय के माध्यम से बहुत अच्छी इनकम जनरेट कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों जगह की बात करें तो भैंस पालन में एक भैंस को सिर्फ उठने बैठने के लिए और उसके सामने जो हम वहाँ पर हरा चारा और जो दोस्तों सूखा चारा डालते हैं, जिस जगह पर डालते हैं वह जगह पानी पीने के लिए जगह और दोस्तों उसके बच्चे के लिए जगह का आवंटन देखें तो मौजूदा तौर पर 100 से लेकर 120 स्क्वायर फीट की जगह हर एक भैंस को लगती है। दो भैंसों के बीच का अंतर डिवाइड कर ले तो दोस्तों उन दोनों के दरमियान थोड़ा डिस्टेंस भी रखना पड़ता है। एक भैंस के लिए अगर आपको 120-25 स्क्वायर फीट जगह लग रही है तो दोस्तों दो भैंस के लिए आपको लगभग वहां पर 300 स्क्वायर फीट की जगह आरक्षित करनी पड़ती है, क्योंकि 40 से लेकर 50 स्क्वायर फीट की जगह आपको बीच में छोड़नी पड़ती है। इस डिस्टेंस को मान ले तो दोस्तों इसके हिसाब से आपको हर एक भैंस को वहां पर संभालने के लिए 150 स्क्वायर फीट की जगह रखी जाएगी, यानी 12 बाय 12 स्क्वायर फीट, 12 बाय 12 फीट की लंबाई, 12 फीट चौड़ाई, 12 फीट, ऐसी 144 से लेकर 150 स्क्वायर फीट की जगह रखनी पड़ेगी। लेकिन इतनी जगह रख के ही आपका काम पूरा नहीं हो सकता है, क्योंकि दोस्तों आपको सभी बातें यहाँ पर समझनी होगी कि आपको हरा चारा उगाने के लिए वहाँ पर थोड़ी ज़मीन लगेगी, आपको सूखा चारा उगाने के लिए ज़मीन लगेगी। सूखा चारा तो वैसा भी आप खरीद सकते हैं, लेकिन दोस्तों हरा चारा बहुत महंगा मिल सकता है। इस कारणवश दोस्तों वहाँ पर आपको कम से कम एक भैंस के हरे चारे के लिए वहाँ पर अलग से 500 से लेकर 550 स्क्वायर फीट की ज़मीन का आवंटन करना पड़ता है, यानी उतनी ज़मीन रखनी ही पड़ती है। भैंस को उठने बैठने के लिए, बच्चा रखने के लिए जगह और साथ ही में हरे चारे की जगह को एकत्रित मिला दे तो तकरीबन 700 स्क्वायर फीट की जगह आपको वहां पर एक भैंस को संभाल एक भैंस को संभालने के लिए लग सकती है। साथ ही में जल व्यवस्थापन अलग से ज़रूरी है, नहीं तो हरा चारा के लिए जगह होकर भी पानी नहीं होगा तो दोस्तों यह चारा आप उगा नहीं सकते हो। वैसे तो वहाँ पर अगर हम गांव देहात में रहते हैं या वहाँ पर खेती बाड़ी में रहते हैं तो ऐसी मुश्किलात नहीं आएगी, क्योंकि वहाँ पर जगह, जगह की कोई किल्लत नहीं होती है। लेकिन यही व्यवसाय अगर आप महानगर निगम और साथ ही में तहसील ज़िले में करने की कोशिश करोगे तो दोस्तों यह व्यवसाय सफल नहीं हो सकेगा, क्योंकि जगह यहाँ पर कम होती है। और वैसे में भी आपने भैंस संभालने के लिए जगह भी आरक्षित कर ली तो दोस्तों भैंस को सिर्फ वहाँ पर चारा नहीं तो उसका गोबर डालने के लिए जगह, वहाँ पर उसका जो है दोस्तों जो सूखा चारा लिया गया है वह डालने के लिए वहाँ पर आपको जगह चाहिए। इसका मतलब है 700 से लेकर और सौ स्क्वायर फीट की जगह आपको अलग से आरक्षित करनी पड़ती है। लेकिन दोस्तों इतनी जगह तहसील में, ज़िले में, महानगर निगम में होती नहीं है। और दोस्तों अगर यह जगह आप कम करने की कोशिश करें, हरा चारा बिकत लेने की कोशिश करें तो दोस्तों ऐसे में आपका खर्चा बहुत बढ़ जाएगा और दोस्तों आपको मनचाहा मुनाफा कभी भी सिटी में नहीं हो सकता है। इसलिए दोस्तों यह व्यवसाय फिर जगह की बात करें तो बहुत सारी जगह चाहिए और जगह खरीदने के लिए बहुत सारी राशि वहाँ पर उपलब्ध होनी चाहिए और यह बात दोस्तों बहुत खर्चे में डाल सकती है। इसलिए भैंस पालन का व्यवसाय जितना गांव देहात में और खेती बाड़ी में लाभदायक है उतना यह व्यवसाय दोस्तों तहसील में, ज़िले में और महानगर निगम में आप करने के लिए असक्षमता महसूस कर सकते हो। इसके लिए आपके पास कितनी जगह है, जगह के साथ साथ हरा चारा डालने के लिए कितनी जगह है, गोबर डालने के लिए कितनी जगह है और साथ ही में दोस्तों जगह ना हो तो आप क्या जगह खरीद कर सकते हैं, यह भी एक बार सोच लीजिए, क्योंकि जगह खरीदने के लिए बहुत सारी राशि जाती है और सभी राशि इकट्ठा करने के बाद आखिर में आपको कितना मुनाफा होता है यह भी एक बार देख लीजिए। उसके बाद दोस्तों सोचिए कि 700 स्क्वायर फीट जगह मुंबई या दिल्ली जैसी जगह पर खरीद कर आगे बढ़ना तो गलत बात होगी। इसलिए गांव देहात में अगर व्यवसाय शुरू कर रहे हो तो 100% दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सिटी में व्यवसाय शुरू करने से पहले यह विचार ज़रूर कर लीजिए कि कम से कम जगह में यह व्यवसाय एडजस्ट नहीं हो पाएगा। उसके बाद बात करते हैं दूसरे व्यवसाय की, जिसका नाम है दोस्तों गाय पालन। गाय पालन की दोस्तों बात यहाँ पर भैंस पालन से भिन्न नहीं है। गाय पालन में तो इतनी दिक्कत है कि भैंस के दूध से 20 रुपए या 30 रुपए लीटर से इसका दूध कम रेट पर बेचा जा सकता है और यहाँ पर सिर्फ 100 से लेकर 200 स्क्वायर फीट की जगह गाय पालन में कम लगती है। बाकी संभावना और पशुपेश वैसा ही है दोस्तों, सभी बातें वैसी है। इसीलिए गाय पालन का व्यवसाय भी आप सिटी में करने के लिए असक्षमता महसूस करते हो। दोस्तों अगर आपको सफलता से यह व्यवसाय करके अच्छी खासी आमदनी प्राप्त करनी है तो दोस्तों आपको कम से कम यहाँ पर जो है दोस्तों गांव देहात में ही यह व्यवसाय शुरू करना होगा।
इसलिए गाय पालन का व्यवसाय तहसील, जिला और महानगर निगम के लिए दोस्तों आप यहाँ पर सुटेबल मान ही नहीं सकते हैं। तीसरे व्यवसाय की बात करें दोस्तों तो बकरी पालन। हाँ दोस्तों, बकरी पालन यह व्यवसाय वैसे तो गांव देहात में किया ही जाता है, लेकिन कहीं-कहीं सिटी में भी यह व्यवसाय किया जा रहा है। दोस्तों ऐसे में आपके पास अगर मौजूदा परिस्थिति में एक बकरी रखने के लिए 25 से लेकर 30 स्क्वायर फीट और उसको खुला छोड़ने के लिए तकरीबन 250 से लेकर 300 स्क्वायर फीट जगह होगी तो ही उसका फीड का खर्चा एडजस्ट हो सकता है, नहीं तो दोस्तों आमदनी अठन्नी और खर्चा रुपया ऐसी आपकी गत हो सकती है। इसलिए दोस्तों विगत परिस्थिति की बात करें तो मौजूदा परिस्थिति में आपके पास फीड यानी हरे चारे की और सूखे चारे की क्या योजना है, उसके तरह ही दोस्तों आप यहाँ पर बकरी पालन के व्यवसाय को व्यवस्थित ढंग से यहाँ पर सिटी में लागू कर सकते हैं। लेकिन गांव देहात में यह व्यवसाय बहुत आसानी से हो सकता है और ऐसा कहा जाता है कि बकरी का मुंह कभी बंद नहीं रहता है दोस्तों, इसलिए पहले फीड का प्रबंध कर लीजिए, उसके बाद सिटी में व्यवसाय की शुरुआत करने की सोच सकते हो। लेकिन इतनी बात सच है कि भैंस पालन और गाय पालन के तुलना में बात करें तो बकरी पालन का व्यवसाय सिटी में कुछ तो भी दोस्तों वहां पर एडजस्ट हो सकता है। इसलिए बकरी पालन का व्यवसाय सिटी में शुरू करना बहुत प्रॉब्लमेटिक नहीं है, जगह तो कम लगती है, लेकिन दोस्तों उसके लिए फीड कहाँ से आप एडजस्ट कर सकोगे यह देख लीजिए, नहीं तो सभी बातें बाहरी और आप वहाँ पर खरीद कर लाओगे तो 100% दोस्तों आपका व्यवसाय 6 से लेकर 8 महीने में 100% बंद हो जाएगा। क्योंकि जो गांव देहात होता है, खेती और खलियान होता है, वहाँ पर आपको बबूल हो, साथ ही में जो अलग-अलग तरह के वहाँ पर पौधे पेड़ होते हैं, उसके माध्यम से उनका फीड एडजस्ट करना बहुत ही आसान जाता है। इसलिए बकरी पालन का व्यवसाय सिटी में तो हो सकता है, लेकिन वहाँ पर फीड का खर्चा एडजस्ट करने के बाद, लेकिन सिटी से अच्छा यह व्यवसाय गांव देहात में सफलता से हो सकता है। चौथा और आखिरी पॉइंट है दोस्तों मुर्गी पालन व्यवसाय। दोस्तों मुर्गी पालन का व्यवसाय गांव देहात में और खेत खलिहान में तो बहुत ही सफल है, लेकिन दोस्तों दुनिया का इकलौता व्यवसाय है दोस्तों यह कि जो व्यवसाय में गांव, गांव देहात में होते हुए सिटी में, महानगर निगम में और दिल्ली मुंबई में भी दोस्तों हो सकता है। दिल्ली बम्बई की भी बात करें तो दोस्तों यह व्यवसाय आपको जगह नीचे कम हो तो टेरेस पे भी हो सकता है। यह दोस्तों सिर्फ मांगता कितनी जगह है, शाम के बसेरे के लिए पौन स्क्वायर फीट और दोस्तों दिन भर के घूमने के लिए तकरीबन 1.5 से लेकर 2 स्क्वायर फीट। जितना भैंस पालन में जगह आप आरक्षित कर रहे हैं उसमें 400 मुर्गियां रह सकती है। गाय पालन में जितनी जगह है दोस्तों वहाँ पर 250 मुर्गियां रह सकती है। जितनी जगह आप बकरियों के लिए रख, रख रहे हैं वहाँ पर 200 मुर्गियां एडजस्ट हो सकती हैं।
दोस्तों मुर्गियों के लिए लगने वाली जगह बहुत कम है और कम से कम जगह में मुर्गी एडजस्ट भी कर सकती है। जो मुर्गी टेरेस पे रह सकती है वह मुर्गी एक बार सोच लीजिए कि बहुत बढ़िया आपको प्रॉफिट सिटी में भी कमा कर दे सकती है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि टेरेस पर ना भैंस रह सकती है, ना गाय रह सकती है, ना बकरी रह सकती है, लेकिन मुर्गी आसानी से रह सकती है। इसलिए दोस्तों मुर्गी पालन का व्यवसाय गांव देहात के साथ साथ सिटी में भी सफलता से हो सकता है। दूसरी बात दोस्तों, आपका कहना आएगा कि टेरेस पे अगर आप व्यवसाय करोगे तो फिर वहाँ पर खिड़का फीड का खर्चा बहुत बढ़ेगा। लेकिन दोस्तों फीड की बात करें तो होटल, हॉस्टल, रेस्टोरेंट, साथ ही में दोस्तों तरकारी जो सब्जी मंडियाँ होती है उनसे मिलने वाला बहुत कम रेट पर जो दोस्तों वहाँ पर फीड यानी तरकारी होती है, मछली के वेस्टेज जाने वाले पार्ट्स को भी आप वहाँ पर खरीद के ला सकते हैं। आटा यानी चक्की के जो चक्की होती है दोस्तों, आटा वहाँ पर गेहूं ज्वार पीसने की, उसके नीचे जो आटा वहाँ पर मिलता है दोस्तों वह भी सस्ता मिलता है। और साथ ही में दोस्तों गेहूं, ज्वार, चावल, मक्का, बाजरे बहुत कम रेट पे भी आपको डैमेज के हिसाब से उपलब्ध हो सकते हैं। यानी मुर्गियों का फीड एडजस्ट करना बहुत महंगी बात नहीं है। और 200 स्क्वायर फीट की खुली जगह भी हमें ग्राउंड फ्लोर पर मिल गई तो आसानी से यह व्यवसाय एडजस्ट हो सकता है। इसलिए दोस्तों जगह कम हो और आपको बहुत ज़्यादा कमाई करने की इच्छा हो तो दोस्तों कृपया भैंस पालन, गाय पालन और बकरी पालन इन व्यवसायों के विचार को त्याग दीजिए। आज देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को आगे लेकर आप बढ़ोगे तो 100% दोस्तों आपकी फिक्र यहाँ पर दूर हो जाएंगी। इतना ही मैं जिक्र कर सकता हूँ। आखिरी में दोस्तों आपका सोच विचार है, आप फैसला विचार विमर्श करके ले सकते हैं। आखिरी में मेरा काम है दोस्तों आपको मार्गदर्शन करना। उचित मार्गदर्शन को लेकर आप आगे बढ़ोगे तो सफलता से मार्गक्रमण भी कर सकते हो। तो दोस्तों अगर जब जगह की हो किल्लत और जगह हो कम तो दोस्तों गांव देहात में और खेतीबाड़ी में तो हो सकता है कौन सा भी व्यवसाय, लेकिन सिटी में, तहसील में, ज़िले में और महानगर निगम में आपको सफलता से व्यवसाय करके लाखों की आमदनी पानी हो तो दोस्तों देसी मुर्गी पालन या मुर्गी पालन के अलावा कोई भी व्यवसाय आप सफलता से आगे बढ़ा नहीं पा सकते हो। इसलिए विचार अगर पक्का हो, अगर आपका मन ठान चुका हो तो दोस्तों यहाँ पर आप सर्दियों के मौसम में इस साल मुर्गी पालन के व्यवसाय से आगे बढ़ सकते हो। आपका यह दोस्त uday lad आपको बदस्तूर मार्गदर्शन करता रहेगा इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से। वीडियो अगर पसंद आया होगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के पास और मुर्गी पालक भाइयों के पास यह और ऐसे वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कर दीजिए।
उसके लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर भी कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाइयों से, मुर्गी पालक भाइयों से, बेरोजगार युवा और युवतियों से हाथ जोड़कर विनती करता हूं। दोस्तों, देखने वाले हर व्यूवर्स को मैं अपना मान चुका हूं। अगर आप भी मुझे अपना मानते हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा और बगल में एक घंटी आएंगे, इस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दो ताकि आपको आने वाला हर वीडियो देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों, ऐसा एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आप सभी के चहीते चॅनल इंडियन मुर्गीपालन और इंडियन किसान पर मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।